Hello friends, I am Indra Kumar Suryavanshi, once again welcome to my YouTube channel Aanand career institute. दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे प्रकाश के परावर्तन के प्रकार। आइए दोस्तों डिस्कस करते हैं प्रकाश का परावर्तन कितने प्रकार का होता है। दोस्तों प्रकाश का परावर्तन दो प्रकार से होता है। प्रकाश के परावर्तन दो प्रकार से होते हैं जो निम्नलिखित है दोस्तों, नियमित प्रकाश का परावर्तन और अनियमित प्रकाश का परावर्तन। दोस्तों नियमित परावर्तन जब समांतर प्रकाश किरणें एक किसी चिकने पृष्ठ पर आपतित होती है तो परावर्तन के पश्चात एक निश्चित दिशा में परावर्तित हो जाती है। प्रकाश के परावर्तन की इस घटना को ही हम प्रकाश का नियमित प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। दोस्तों इसे इस प्रकार भी समझा जा सकता है। यह हमने एक समतल सतह ले लिया है, यह आपतित प्रकाश किरणें हैं और यह परावर्तित प्रकाश किरणें हैं। दोस्तों जब समांतर प्रकाश किरणें दोस्तों एक दूसरे के समांतर प्रकाश किरणें, अर्थात इन किरणों को कितना ही बढ़ा दिया जाए दोस्तों, यह दोनों यह किरणें कभी भी एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करेंगी। ऐसी दो रेखाएँ जो जिसे दोनों दिशाओं में कितना ही बढ़ा दिया जाए वह एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती, हम उन्हें समांतर रेखाएँ कहते हैं। उसी प्रकार यहाँ समांतर प्रकाश की किरणें लिया है दोस्तों हमने। तो एक दूसरे के समांतर आपतित प्रकाश किरणें जब किसी चिकनी सतह से टकराकर परावर्तित होती हैं तो उसी जिस प्रकार वह समांतर आई थी परावर्तन के पश्चात उसी समा एक दूसरे के समांतर परावर्तित भी हो जाती हैं। इसे ही हम प्रकाश का नियमित प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। हम एग्जाम्पल ले रहे हैं यहाँ पे समतल सतह से प्रकाश का परावर्तन। जब भी सम, किसी समतल सतह से प्रकाश का परावर्तन होता है दोस्तों तो वह नियमित प्रकाश का परावर्तन होता है। यहाँ पे यह एक समतल सतह है। आप एग्जाम एक बार फिर से नियमित प्रकाश के परावर्तन की परिभाषा समझ लीजिए। जब समांतर प्रकाश किरणें किसी चिकने पृष्ठ पर आपतित होती हैं तो परावर्तन के पश्चात एक निश्चित दिशा में परावर्तित होती हैं। प्रकाश के परावर्तन की इस घटना को प्रकाश के नियमित प्र, नियमित परावर्तन कहते हैं। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब हम देखते हैं दोस्तों, चलिए दोस्तों अब हम दे, देखते हैं अनियमित परावर्तन। दोस्तों प्रकाश के अनियमित परावर्तन, जब समांतर प्रकाश किरणें किसी खुरदुरे पृष्ठ पर आपतित होती हैं, जब समांतर प्रकाश किरणें किसी खुरदुरे पृष्ठ पर आपतित होती हैं तो परावर्तन के पश्चात विभिन्न दिशाओं में फैल जाती हैं। प्रकाश के परावर्तन की इस घटना को दोस्तों हम अनियमित प्रकाश का परावर्तन कहते हैं।
दोस्तों, जब प्रकाश की जो समांतर किरणें हैं, जब वह किसी खुरदुरे पृष्ठ पर आपतित होती हैं, हमने माना यह एक खुरदुरा पृष्ठ है और यह एक दूसरे के समांतर आपतित प्रकाश की किरणें हैं। यह जब इस खुरदुरे पृष्ठ पर आपतित होती हैं तो परावर्तन के पश्चात यह भिन्न भिन्न दिशाओं में फैल जा रही हैं। यह इस तरफ, यह इस तरफ और यह इस तरफ। इन सभी की दिशाएं दोस्तों डिफरेंट डिफरेंट हैं। प्रकाश के परावर्तन की इस घटना को ही हम दोस्तों प्रकाश का अनियमित परावर्तन कहते हैं। आई होप चित्र से आपको क्लियर हो चुका होगा। जब समांतर प्रकाश किरणें किसी खुरदुरे पृष्ठ के पर आपतित होती हैं तो परावर्तन के पश्चात विभिन्न दिशाओं में फैल जाती हैं। प्रकाश की इस घटना को हम प्रकाश का अनियमित परावर्तन कहते हैं। एग्जाम्पल हम ले सकते हैं खुरदुरे पृष्ठ से प्रकाश का परावर्तन। खुरदुरे पृष्ठ से प्रकाश का परावर्तन यह एक अनियमित प्रकाश के परावर्तन का एग्जाम्पल है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। Thank you for watching my video.